Sarbjit Singh Khalsa जी, क्या कहेंगे, आपने ओम बिरला जी से मुलाकात हुई, क्या गलबात हुई, क्या तारीख डिसाइड हुई?
मुझे ना जी पहले मैंने इनके जो पर्सनल असिस्टेंट हैं दत्ता जी से दो तीन दिन हो गए बात चल रही थी, तो अब इन्होंने फाइनल कर दिया है। अब मैं फिर आज पार्लियामेंट तो बंद था, तो मैं उनके बीस अकबर रोड हाउस पे गया था घर पे ओम बिरला जी के। उन्होंने मेरे साथ मीटिंग हुई उनकी, तो मैंने उनसे बातें की कि आप जैसे कैसे भी करो तो हमारा जो देखो जो हारा हुआ है आपकी पार्टी ने उसे मिनिस्टर बना दिया, लेकिन हमारा जो जीता हुआ कैंडिडेट मतलब है तो उसको आपने कसम भी नहीं, ओथ भी नहीं दिलाई। तो उन्होंने कहा कि हम प्रायोरिटी बेसिस पे अब सारा क्लियर हो गया है, तो अब पांच तारीख को अब उससे हम कसम दिलवाएंगे पार्लियामेंट के हाउस में। अब सेशन तो बंद है, चल नहीं रहा, क्लोज हो गया है। अब वो उन्हें ओथ उनके पर्सनल रूम में दिलाई जाएगी पांच तारीख को अमृतपाल जी को।
तो किस तरीके से वो आएंगे और उनका प्रोटोकॉल क्या रहेगा, सुरक्षा व्यवस्था कैसी रहेगी, वो खुद आ सकते हैं, खुद शपथ लेंगे, क्या उन्हें मीडिया से बात करने की इजाज़त मिलेगी या नहीं मिलेगी, कुछ प्रतिबंध है, रुकावट है?
नहीं, ये इसके बारे में कोई बात नहीं हुई, टू बी वेरी क्लियर, ऐसी नहीं खैर कोई भी बात हुई, लेकिन ये हंड्रेड परसेंट श्योर है। तो उन्होंने मुझे पूरा आश्वासन दिया है कि ये पांच तारीख को मतलब कसम खिलाएंगे, उसे ओथ दिलाएंगे।
तो ये एक बड़ी खबर, बड़ी जानकारी आप दे रहे हैं कि पाँच तारीख को, आगामी पाँच तारीख को अमृतपाल शपथ लेने जा रहे हैं।
हाँ जी, हाँ जी बिल्कुल, जो अभी मैं उनसे मीटिंग करके आया हूँ उस मीटिंग में जो उन्होंने मुझे कहा है कि ऑल क्लियर हो गया है, सारा कुछ साफ हो गया है, तो अब उन्हें पांच तारीख को कसम खिलाएंगे।
उन तमाम लोगों के लिए क्या कहेंगे जो लंबे समय से इंतजार कर रहे थे कि अमृतपाल को शपथ लेनी चाहिए जैसे अन्य सांसद ले रहे हैं। आज जो स्पेशल सत्र था संसद का, उसका भी आखिरी दिन है, अब तक उन्होंने शपथ नहीं ली, मगर आज एक अच्छी खबर मिली।
आज आखिरी दिन नहीं है, कल ही बंद कर दिया था सेशन, कल क्लोज कर दिया था। तो ये है कि देखो पंजाब, हाँ राज्यसभा चल रहा है आज, मतलब ये ना देखो जितने भी देश विदेशों में सिख बैठे हैं जो अमृतपाल के और हमारे वेल विशर हैं, उन्हें बहुत फिक्र था इस बात का कि कब उन्हें ओथ दिलाएंगे, क्योंकि ये ना हो कि अगर कुछ टाइम पीरियड होता है, अगर ये किसी बात की भी तरह टालते रहे टालते रहे तो उनकी मेंबरशिप कैंसिल हो सकती है।
आज राज्यसभा, आज राज्यसभा चल रहा है,
तो सबको यही था कि शायद ना दिलाए ओथ और इसकी मेंबरशिप वैसे कैंसिल कर देंगे, तो नहीं, लेकिन अब प्रेशर डाला, हमने भी डाला, हर तरफ से बहुत प्रेशर था इनके ऊपर कि नहीं, इन्होंने देखा कि नहीं ऐसे तो नहीं चलेगा, अब ओथ दिलानी पड़ेगी। क्योंकि मैं पर्सनली इनका जो असिस्टेंट है दत्ता जी, उनके पास ही मैं दो तीन बार जाके आया हूँ बड़ी फ्री, फ्रीक्वेंटली कि नहीं जी आप करो, उनको बुलाओ, ओथ दिलाओ, ओथ दिलाओ। क्योंकि जिस दिन ओथ थी उस दिन मैं भी, मेरी ओथ से पहले उनका नाम लिया गया, तो वो मुझे तो उस दिन बहुत उम्मीद थी कि भाई डेफिनेटली श्योर था मैं तो कि वो आएंगे, लेकिन ऐसा नहीं हुआ, वो नहीं आए। तो अब देखते हैं, अब देखते कि अब तो फाइनल है कि पांच तारीख को हो जाएगा।
अमृतपाल के पिताजी ने आपकी ड्यूटी लगाई थी कि आप बातचीत करें, तो उनको अपने मैसेज कन्वे कर दिया है कि ये जानकारी खुश खुशखबरी दे दी है।
हाँ जी, कर दिया, कर दिया मैंने। हाँ जी, उन्हें मैंने खुशखबरी दे दी है कि पांच तारीख को ओथ दिलाएंगे।
तो क्या कहेंगे और उन तमाम लोगों के लिए एक मैसेज जो इंतज़ार कर रहे थे khadoor sahib से, जो तमाम लोगों ने उन्हें विजयी बनाया है, जनता जनार्दन ने, वो इंतज़ार कर रहे थे।
ਹਾਂਜੀ, ਇਹ ਸਾਰਿਆਂ ਲਈ ਬਹੁਤ ਖੁਸ਼ੀ ਦੀ ਖਬਰ ਹੈ ਵੈਸੇ ਤਾਂ, ਪਰ ਸਾਡੇ ਲਈ ਖੁਸ਼ੀ ਦੀ ਖਬਰ ਤਾਂ ਉਸ ਦਿਨ ਆਏਗੀ ਵੈਸੇ ਤਾਂ ਜਿਸ ਦਿਨ amritpal singh ਬਾਹਰ ਆਉਣਗੇ। ਤੇ ਇਹ ਓਥ ਵਾਸਤੇ ਚਲੋ ਠੀਕ ਹੈ, ਸਾਡਾ ਹੁਣ ਇਹ ਹੈ ਵੀ ਬੰਦਾ ਮੈਂਬਰ ਆਫ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਤਾਂ ਰਹੇਗਾ ਨਾ, ਤੇ ਉਹਦੀ ਕੈਂਸਲੇਸ਼ਨ ਦੀ ਤਾਂ ਕੋਈ ਉਮੀਦ ਨਹੀਂ ਰਹੇਗੀ ਮੈਂਬਰਸ਼ਿਪ ਦੀ। ਹਾਂ, ਤੇ ਐਵੇਂ ਆ ਵੀ ਚਲੋ ਇਹ ਹੋ ਗਿਆ, ਤੇ ਵੈਸੇ ਅਸਲੀ ਖੁਸ਼ੀ ਤਾਂ ਸਾਨੂੰ ਉਸ ਦਿਨ ਮਿਲੇਗੀ ਜਿਸ ਦਿਨ ਇਹ ਬਾਹਰ ਆਉਣਗੇ ਜੀ।
वो बाहਰ मगर तमाम लोग बेसब्री से इंतज़ार कर रहे थे, सवाल पूछ रहे थे कि अमृतपाल कब शपथ लेंगे, कब शपथ लेंगे। तारीख आपने बता दी है कि 5 जुलाई को।
हाँ, पाँच, ये पांच अभी दो दिन बाद पांच जुलाई, पांच जुलाई को हो जाएगा, फाइनल है। जो मुझे अभी स्पीकर साहब ने जो कहा है, ओम बिरला जी ने, वो पांच तारीख ही कही है।